जे में गरीबी ते अमीरी दावा दा आउना जाना है जे अमीर सेथ आजी करेगा ते उन्ने दीवा सोने दा बना लेना है उन्ने जो उन्ने दीवा सोने दा बना लेना है जे जरा उसनों थोड़ा जा काटो वेगा उन्ने कहना है चलो चांदी दा इची खे उस तो पिछ पिछ पितल दा, तामवे ते लोहे ते आ किया बादेडा गरीब तो गरीब है वो मिट्टी दा दीवा जा फिर आटा गुन के आटे दा दीवा भी लोग बढ़ा ले थे हजूर दी ने फिरमाया ये जितने दीवे तुसी बाल रहे हो ये सारे दीवे बुजन वाले और बुजन देने तुसी छोटे छोटे दीवे ते गास का रहे हो मेरे मालक दे दीवे ते बहुत बढ़ देने जो सारे प्रहमंद वे चरौशनी कर देने गगन मैठाल रावचन दीपक बने तार का मंदल जनक मोती तनासरी महला पहला सुहला ये दो दीवे ने चांद अते सूर्ज चांद सूर्ज दो बिर्दे रखिया है नेचल हो वे थाओ मार की मावार महला पहला दो दीवे चौदर हट नाले सुही की वार महला पहला ये दो दीवे पर ये के दो दीवे दोना ही कुल हो जाना अंदेरा हो जाबे जाज फेरें अंदेरा ही अंदेरा फिर केंदेने सितारे भी चानन देंदेने सितारे भी सेर देंदेने ताइयों सर्कार ने चमकौर दी गड़ी विच आपने सजे पाशे वाई द्रया सिंग जी नो खड़ा करकिया खिया द्रया सिंग ओ देख सितारा हाँ मैं देख लेगी कुछ लोग इशनु तरूफ अगर तभी कह देगे क्योंकि ए बदल दा नहीं आपने था ते अचाल रहन दाए और सितारा देखो जे अशी ते अगे पिछे के ते हो जाए बस दुशा इस सितारे दे सामने तुरे आना मैं जिथे भी हो मांका तौनू मिल जांगा तौनू लाग बदल हों गालिया कचामा हों तारे दे रोशनी भी ना हो फिर लोग यतन कर दे Adjust ले लकली बाल के रोशनी कर देने दिवा बाल के रोशनी कर देने पर गेंदे ने विशेष तोर ते खट जोती ने शे पर गार दिया जीचा रौशनी कर दिया हैं पर इना दी रौशनी वजगु ते प्यारिया ली महांता वाली नहीं है केंदे ने एक सूफी संत जो गुरु के एक बहाद दीदे समय हजर्द सुल्टान बागु हुए है उन्हें गाला एक से पहले उन्हों समदिया तेज पाक्रू भ्यान कर दिया हैं केंदे ने विज्यस्मानी तारे चमकन सन सजना बाज अंदेरा हू हदर्द सुल्टान बागु लखा स्तारे चमक रहे ने लखा सूर्ज हूं चंदर्मा हूं पर सानुते अपने मालक को बिना देरा है इस गुरू अंगर देवची माराज ने सब को पहला मैसूस कीता जे सौ चंदा हुग वहे सूर्ज चरह हजार इते चानन हों देयां गुर्बिन को और अंदार वार आसा महला दूजा गुरू तो बिना दे रहा है क्योंकि ये चानने बहारता रौशनी कर सकते ने मनोख दे अंदर चानन नहीं कर सकते जनों तक मनोख दे अंदर चानन नहोगे जनों तक मनोख दे अंदर रौशनी नहोगे इस बार ली रौशनी भी कोई महांता नहीं बलकि बहुती रोश्णी अखानों जादा नुख्सान भी पहुंचा दी इस वास्थे इस वारी रोश्णी नाल को लुग नहीं महनू जे चानन करेगा ताफ सात्पड्रु चानन करेगा हिर्दे बेचे तो चानन होवेगा ताफ गुरुत वारा होवेगा बल्या गुर ग्यान यंदेरा बिंसिया हरतन पदारत लादार सिर्या के चंत महला जो था यह निने गुरु ने ग्यान रूप रतन अंदर बाल लिता है ग्यान दा चानल कर लिता है जो अंदर चानल हो जावेगा पिर किसे न किसे नुकरे किसे न किसे ठावेचों जरूर मालक दा दीदार हो सके ते फिर आख़ाँ बांद करके कोई बैठा होए ति उस सामगे आके ख़लो जागेगा क्यूंके पाई साफ पाई व्हार दी ने एक ख्याल देंगा आप कर देने जिना दे मन में तेरे दी दार दी तांग है वो एक तखती गल नहीं हजारा तखतानों ठोकर मार के तेरे तक पहुंचा दे हजार तखत मुरस्ट है फितादह दार रहा अं कलंदर आने तो ताजो नगी नमे खाहन पाईसा पाई मतला तेरे कलंदर तेरे मस्त फकीर तेरे दर्वेश इना तकतान ते ताजादी प्रवाद नहीं करते क्योंकि उसमझे ने मुर्षदे कामिल कसेरा दस्तदार तादिर्फारा वफर के उलिहाद जिन्दी नमा पाई मनलाल क्याने ने जदो मुर्षदा हाथ किसे दे सिर्थे तिक जांदा है दुनिया के तो को तो अनू एक हाथ नजरांदा है पर गुरुताओ दे सिरुपर जियांदा सचा ताज रख देंदा है जिस ताज नो कोई खो नी सकता जिस ताज नो कोई राद नी सकता कि कंसने आखे आपने पिता उगर सहन नो ए मुकट ए ताज उतार के रख देओ कि मैं उतारा हूँ आप नहीं उतार ना प्याद दुर्योदन में परिसावा बिच पादमानो आख्या उतार जेओ ए मुकट ला देओ ए ताज तुसी हाल चुक्के हो तुसी हो गुलाम हो चुक्के हो ए ताज गुलामा दे शर्ते नहीं रह सकता है ए दुनिया दे ताज आपने अपने अपने शर्ते रखी देने और जड़ों वक्त आँदा है आपने अपने अपने शर्तों उतारना भी बेंदा है पर देड़ा ताज ग ता जिर्फा रा भफर के उन्हा जिर्फा ग्यान ग्यान दा ताज गुरू ने जिस्ते सिर्टे रख लेता ओदा ताज कोई उतार सक्या ओदा ताज कोई ला सक्या ओदा ताज कोई हटा सक्या जरूरत ही नहीं तो गुरू जिस वेले किसे मनुक नू ग्यान दी रोशनी देदेवे फिर ओ अकाल पर कुवाई गुरू नू मिटी दे जर्रे जर्रे विट्स देखदे पानी देगे कतरे विचों नू ओ विखाई देदा है पारद्रम परमेश्वरी को विखाई देदा है उसनों इलावा उनों कोई दूसरा नजर नहीं आन्दा परतीद नहीं हुंदा पर सौल है कि ओ परमेश्वर दे दीदार दा मुतलाशी चहावाँ वह गुरू अगे दीदार लिए बेंती करना रहता जिस तरह दी बेंती गुरू अर्दिन देव जी ने कीती असी बानी शब्दा दारे दे अरंब बिच्पन दे शुरू ही दर्शन ते दीदार दीतान तो हजूर ने बानी दा अरंब दर्शन दीदार दीतान तो कीता है मेरा मन लोचै गुर दरसन ताई बिल्ब गरे चात्रिद की नयाई त्रिखान उतरे सांत नावै बिन दर्शन संत प्यारे जीओ मात महला पनी ये में पपीहा स्वांती ज्मूत तो बिना जीवत नहीं रह सकता ओधी प्यास नहीं मिट दी फिर गुर्वर्जय देव जी जैक्षरी दिवार बिच भी इसनों और ब्यान कर दें कि देखो मच्छी दा जीवन कैसा है पानी तो बिना रह सकती है क्योंकि पानी ही मच्छी दा जीवन है ओ मच्छी पानी विछ जो पैदा हों दी है पानी विछ रह दी है पानी तो बहर आजाबे ताउडी मौत हो जाती है जो मचली बिन पानी है कि वो जीवन पाव है दूसरी मिसाल दिती को पी है दीबूंत भी होना चात्रे को क्यों करत्र पताव है नाद कुरं कह पेते या सन्मो को उठताव है खिर नूँ शौक है कडेदा शबत संगीत सुनदा और रह नी सकता जदो कडेदा आवाजा हुवेगा संगीत हुवेगा शिकारी उकरा खरकान के फिर ने दोड़ जाना है ओ तीर ताँ खा के जान दे देना है पर यह नहीं हो सकता कि पुन कोई उन्हों रोक लवे कडेदी आवास दी ओवे ते उरुप जावे ओ नहीं रुप सकता ओ का अपनी जान दे देवेगा पुर्मान हो जावेगा पर रह नी सकेगा फिर कह देने पबर लोबी कुस्म बासिका मिले आप बढ़ावे पौरा कश्बूत आशिक है कश्बूतों बिना नहीं रहना है फुल बिच बैठके जान दे जिन्दै पर फुल दी कश्बूतों और रुक नहीं शक्दा इस तरह ही कह देने कुछ तेरे प्यारे में इस दुनिया में कुछ तेरे शादक ने जेड़े तेरे दीदारतों बिना बैए नहीं शक्दे ते वो संद जना हर प्रीत है देख दर से अगावे जैद सरी किवार महला पन्मा सोड़ी सुल्तान गुरुराम तास्टी माता दया कौरती ओना दिवाता जी गोईन वालकों गुरुगमर तास्टी नो बेंती करके लहौर ले गए मन में चेवी ख्याल आया जो अमूमन माता हुआ दे मन में चंगता है मेरे पुतर दा रिष्टा बड़े बड़े करकों कै हुन्हे दाके थे टोकरी टोना ता चंगा नहीं लगदा ना ले लोब रोज जदों भी कोई लहौर निवासी गोईदवाल भोके जांदा सी ते फिर उदेखदा सी ते कई बारी जाके हजूर दे माता जीनों अच कर देदा सी अच्छा नहीं लगदा चंगा नहीं लगदा के तोटा पुतर अपने सोरे का टोकरी टोवे सेवा करे तो सी भापस साथ लोग बला लगओते कितना अच्छा हो गए तो माता जी में गुरु अमर्दास्ती नों बेंती की ती गुरु अमर्दास्ती ने प्रुआं कर देए हैं आख्या जे था जो माता जी कह रहे ने उन्हें दी खुशी वास्ते जाओ लगओ चले जाओ क्योंकि ओ कितनी वारी आए ने और मैसूस कर दे ने उन्हों नहीं कह देता है इसलिए जाओ लगओ चले जाओ तो गुरु रामधास्ती महराज गोई दबार तो लगओ चले गए पर हुन जो जीवन सी जिन्दगी सी जे सहारे वो अपना जीवन बसर का रह सन वो सहारा तंगोई दबार में चरह चुका है उस मौके ते गुरु रामधास्ती महराज जी दे नेतरा में चांसू मंते अंदर वैराज जबान ते शबर सन कोई आन मिलाबै मेरा फ्रीत्म प्यारा हो तेस पह आप वे जाई दरसन हर देखन कहताई सूही महला चौथा तस पर दिया कोई आजा वे जो प्यारे सद्गुरु अमरदास्ती नाल मेरा फिर मेरा प्रवा दे ने क्योंके अजेहा दे ने सी कीता कि हमेशा लए उनन लहोर जान वास्ते कह दिता सी सिर्वेना हुकम कीता है कि ओ माता जी दी इच्छा नुमोख रख दिया मैं लहोर चले जान और हुन गुरु दे हुकम नो मोड़े आंके में जावे गुरु दे हुकम दी उलंगना के में कोई करे गुरु दे हुकम दी उलंगना नहीं हो सकती पाई पगे उल्थने मैं सीहा निवासी पाई पगे उल्थने जो घुनार्क देव चीमारा दी दे पहले साधका मिल्चों साधकोंं जगो दुनिया ने सिर्फ घुरु नार्क देवची नो तो जे स्वेले पाई मर्दाने दी बेटी दे व्याव जे चूड़े वास्ते बेटे आ लहौर तबड़े वपारी मसुख दिलाल मेला प्वया। उन्याक्षा शाजी चूड़ा एहो ही है एक सिराजी ने आर्डर देके बनवाया है। एह मैं तो अनू नहीं दे चूड़े ये एक रात मेरे पास रह जाओ तो मैं चूड़ा ऐसा बना दे मांगा। पर पाई पाई दीर तन्याथिया मेरे गुरुदा हुकूशी सिर्फ लहौर वेच एक रात रहना। ओ रात में गुदार लीती है। तो कि सुल्तान पर तो पैदल चलके आया है। ओ रात मेरी बुज़र गई। दूजी रात में रहनी में कह लगे। की होया मेरे पास रह जाओ। मैं अपने पास रखांगा। पर उन्हें क्या रखन वाले ते बहुत ने। पर दिदूजी रात में लहौर विच रह गया। गुरुदा बचन दी उलंगना हो जावेगी। ते गुरुदे बचन दी उलंगना नाल मेरा जनम निस्पल हो जावेगा। तो केंदे ने पाई मनसुख ने विचारया सोचया। मन विच एक इच्छा लेके कि जे गुरुदान देवची मेरा नाम लेके बुलान। मैं नाले होना दसिक बंजमांगा ते नाले चूडा होना दे चर्णा विच पेड़ कर देंगा। जो सुल्तान पुरहट साहब दे पहुंचे। गुरुजी ने आवाज देखे किया। पगीरत तेरे नाल मन सुख आया है। मनों ता दुखी सी पर होना अपना नाम सफ़ना करना जाँदा है। चर्णा ते चैप जाए। सबतों पहला सखी ⁡अ परचारे के एक सेथ वपारी, जिस्ते औस मौके ते जहाज सान, जिस्ता औस मौके भाहन दुनिया नाल, बाहन मुल्का नाल sugभासी, जिप सबतों पहला सखी ⁡जी दा परचारेक भाहन दुनिया विच रिकर, गुरु नाज तेव जी दा संदेश तेन वाला पाई मंसुख पाई पगीरती मैसी हम वालिया द्वारा आया प्याला खोल शिरीगा गुरु दे बचल दी उलगना नाज जर्म दिश्मल हो जाता है इस वास ते बचल के में ठाले जाबे ते फिर राद भी बेचैन रहना दिने भी बेचैन रहना अजदों भी आप जी सुभान तो लबस निकल देशान बसे होई शिबत निकल देशान कोई आन मिलावे मेरा प्रीतम प्यारा हो तिस पह आप वेचाई मैं उदे भी आपना आप वेच पे मादा मैं उदा मुल्क करीबी लाला गोला हो जामा था जीड़ा गुरूप दा दीदार करवा देले फिर कुछ समय तो बाद गुरुगम अतास्ती ने अपने पास बुला लेया, सद लेया दीदार प्रापत होया ते जो को स्वाहिदू दे दीदार ते नाज सोग प्रापत होंदा है वो ता वर्ण नहीं कीता जा सकड़ा, वो ता ब्यान नहीं कीता जा सकड़ा क्योंकि राज गाजा मनली विचरो जाओंदा है वजीर संगत विचरो जाओंदेने सोबत कर देने और सोबत कर देने एक बड़ा छोटा जया मस्दूर आदमी है लकडीदा कम करनवाला जिसम साधे इतिहास कारा ने चंडा बार दिया किया लकडीदा कम करनवाला ये साधे है रोज सोबत देए रोज सलाहा हुदिया ने पर चंडा बार दी लंबा लहाओ का लहके केंदा है पता ने कदो धर्शन होवेगा कदो दीदार होवेगा पर अचानक तानूर नार्क देव जी साम निकलो के जाके केंदेने सद करतारे चंडिया सद करतार ते फिर गलो हो आखी जिरी लालो नो कई सार में चंडिया पैचानया है के नहीं पैचानया इन्हें आख्या कोई माँ पुर्श है कोई सादू है कोई फकीर है मैं ता पैचान दा नहीं था पर मेरा नाम भी लह रहा है और किसे दानाम दा नहीं ले रहे ते पिर चुपते गुरुजी ने दूजी वारी आखिया चंड़िया पैचान लेया है पर फिर उने आखि चुपते ते हजूर ने रती दी वारी पुछे आखिया ते फिर खुल देख पांट नानक साथग और पेट दे फिर देक पांट खुल गए दोड़ी की वार महला पनुमादू जीवा हजूर दे नजर पहल दे नहाल जेरे अक्षां के दर्वाजिब बंग वे सन वो खुल गए ते नजर आ गया कि जिस्ता दर्शन दीदार करन वास्टे मैं कितने जन्मातों कालना काल रहा हा आजो मैंनू दीदार बख्षिन वास्टे आया फिर भाई चंडा बाड़ी हजूर दे कर्मा से टैपया हजूर ने बख्षी शंकीतिया राज गुर बना दिता एक लकड़ी दे काम करनू आले मुस्दूर नू राध्यता गुरू बना दिता दिता दियाख्या जिने प्रभू नू मिलन है वो पहला चंडे बाड़ी नू मिलन तो आओ गुरू दे दीदार दी तांग मंदे अंदर पैदा करिये क्योंके जो सुक दर्सन पेखते प्यारे मुकते कहिन ना जाए आसा चंड महला पनिमाबे रड़े जो गुरू दे दीदार का सुक है वो जबान नाल केहा नहीं जाए कुछ है सुक है ताइयों शमा तो परवाना जल जानता है कुर्वान हो जानता है जिक उन कोई सुक ना हुए कौन आपनी जान देनता है कोई सुक सी होना नो कोई खुशी सी जिना ने तेका दे नीचे आपना आप पेड़ चिला जिता पर गुरू भी हजूरी जो वो बाहर ना हो सकते आओ गुरू अगे दीदार करिए सद गुरू ने सानु ए अखांबक्षियां ने इन अखा नाल गुरू दा दीदार करिए और गुरू गुरू गुविन सिंग साब जी ने हुकम की तै जिसने मेरा दर्शन करना है ओ गुरू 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 साब दीदार दर्शन करे जिसने मेरे नाल गुप्त को गलबात करनी है उगुरु गुर्द साफ जी दी बानी फळे तूने अटे भी जाते ऑगे। और सज्की येल गुरुता दक्षिन होवेगा जद उसी गुरु के दारतारि में चामांगे। इसलिए गुरुता दक्षिन करिये। कई गुरु दे द्रशन दी डार दे दाल, अमर जीवन दी मंग मंग की हैं क्योंके प्रोप वज थहां तां मिलेगा, जे गुरु का मरध पान करांगी गुरु का मरध च्चा करांगे और हजूर ने पाबंदी लगा दि गुर्शंडब पीनी खाल्शा मन मुखी दोहे लापाई गुर्दाश सेंगी कि मुक्ती प्रापत होवेगी ताँ जे अमरत पान करांगे गुरुदी प्रापती होवेगी ताँ जे गुरु कामरत पान करांगे साथ खांड वेट माल कदे चर्ना वेट थां मिले का तां ये गुरु का अमरत पान करांगे क्योंकि एथे वड़े महापुरिश जिन्ना दाय परताप दास्ते विद्या दाते पंधरतन संत ग्यानी गुरु बच्छन सिंधी खाल साजी पिंडरा वाले थी बरसी इस वारी एथे सारी में संता मना रहियाने अमरत संचार भी होवे का जिना ने हुंता कमरत पान नहीं कीता वो गुरु कामरत पान कर और गुरु तो शिखी दी याचन करिये मन्ग मन्गिए क्योंके गुरु अमरत नाम प्याले आ जनम मर्म का पातस सिराग महला पनिए हाँ गुरु अमरत दी दाद बख्षिश करके अमर जी बंजे देले तो जिना ने एज़ता कमरत पान नहीं कीता वो गुरु वाले बरो गुरु कामत पान करो और गुरु तो केसा स्वासा नाल सिची दी मंग बंगिये सदा सदा उदे दर्शन दी राति याच न करिये इना विचारा नाल विचार स्मापुत है बोल चुक दीखे माभुषिश कर दे कल अज़े परसों दो दिन खोर आप दी दर्शन करनदा मौका मिलेगा आप दी नुबेंती करनगा कल चुटी है उन्टासी बोर कमाली वकित कड़ दे तेजा वज़ा आप संता ने अस्थान बढाया है पर गुरु चर्ना वे छाद उठाया गुरु चर्ना वे जुड़या कर फिर आप दी कमाई भी सक्थ होवेगी जो आपने इतने प्याद नाले एड़ा वज़ा स्थान बढाया है अस्दा है रान हुल दे गुरु बक्षिश करे एद विज़ पर पूर हाद रिख होवे तो جिस मंत्म नूँध कोई मनोर्थ से सथान दे बनादा कोई होई मनोर्थ है केसी गुरु चर्ना वे चाहिए बाणी सुनिये बाणी अभी सथान वे दिदार ती तांग मी फायदा होगेगी फिर सान वन्त कोई प्रापत होगेगा और फिर वो दे नर्शन भी हो सकते हैं इन अभी चारा ना विचार समापत है पर जो दीखी में मुक्षिश करनी दास ने हैं काफी दूर जान है तो के लंगन सिंग लेंड वास ले आया ये ने काल सुबा का था दो के प्रोग्राम में किसे परवाद दे कार पुदास अचाना सी के स्थीर टाइम ना समापती हुदी पर उच रस्ते वेचे रेट को जादा होना लेट हुदार्ण के सोचया के दिन न सिर्फ सात ले तो पूरा टाइम लेड़ा है आप दी देना लरके विचार कीती है आग्यावी बख्षो, किमावी बख्षो, वाधुदी का हत्वाद्वा सपना सिर्वाहि गुरुदी एक ओंकार सपना करता पुरुख नेर भोग नेर वैर अकालमूर अजुने सेपन गुर्परसाद जप आद सच्च जुगाद सच्च है पी सच्च नान कुषी पी सच्च बहु गुन मेरे साहे बैपाई हो तिसके बल जाओ ओ नेर गुनियारे पान दापाई देन थावे थाओ हेटा कर हो दास रो में निर गुन गुन नहीं को ये नान कुदी जै नाम नामदान नान कुदी जै नामदान राखो ही ए परुए राखो ही ए राखो ही ए परुए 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 वाहि गुरुदी का खाल्सा वाहि गुरुदी की बताई परम सब्सकार सन्मान योग गुरुदी खाल्सा साथ संगर जीयो साहिब इतमाल साहिब जमाल पीरान पीर मीरान मीर सर्वरे काइनात कुल आलम दे सुल्तान राजान राच पानान पान देवान देव उपमा महान दे सम्रत साहिब तन तन सत्गुरु आप सिरी गुरु ग्रंच साहिब माराजी दी पाम कवितर हजूरी विच बिराज मान होखे आप दी ने पाम पवितर अम्रित गुर्बानी जीदा पवितर अम्रित कीर्टन गुरु के महान कीर्टनिया पाशों शर्वन करके अनंद मानें पवितर गुर्बानी अंदर मनुखनू नाम सिमर्ण दी प्रेर नां जित्ती गई वास्त विच मनुखा जनन मनुखनू प्रापत ही नाम सिमर्ण वास्ते होया ताहियों गुरु अरजन देव जी मारात ने दर्शाया है आयो सुनन पढ़न को बानी नाम विसार लगे अनलालच बिर्था जनन पराणी सार्ण महला दुनू फिर अम्रित नाम दी महमा दुनिया दे तर्म गरंथा ने भी कायन की थी हर तर्म ने प्रभु दे नाम जपन दी प्रेर नड़ती तर्मता उपदेश ही नाम सिम्रत सत्गुरु गरुवर्जन देप जी ने एवी चार भी तरसाया है कि जदों भी मनुखता दा पार उतारा होवेगा नाम सिम्र्नार होवेगा सिम्रतों बिना पगदीतों बिना किसे भी मनुखता पाफसागरतों पार उतारा हो ही नी सकता जदों भी संसारता पारुतारा होएगा नाम सिमर्न नाल होने सब कल उदरी एक नाम तरम स्वईये स्री मुखबा के महला बिला सारा कल्जुग उदर गया एक नाम तरम दी प्राप्ती दे नाल सारे कल्जुग दे जीवांदा पार उतारा होया आएए नाम ते सबंद विच थोड़ा जया, समझनदा, वीचारंदा अधना जया यतन करिये गुरु परमेश्वर गुनानक देवजी माराज ने एह हुकम कीता है कि संसार दे सारे जीवरों की है किसे जाक्टर दे पास दो किसे हकीम दे पास दस मरीश चले जांदे में ओ आपनी सम्झ द्वारा उना दा वक वक तरीक्या नाल इलाज कर दे कोई ठीक हो जांदा है ते कहिया नो को कह देंदा है जी बस हुँ एता प्रगों ठीक करे ता ठीक हो सकते में दे आपना यतन कर ले में नो ता ए बीमारी समझ विच नहीं आँदे बहती बारी डाक्टरां ते हकीमानों मनुख दी असल बीमारी समझ विच ही नहीं आँदे गुरू परमेश्विर गुरुनानक देवची मारात ने वी वैद हर्दास नो गेहो सुझाया से तु मेरी नफसा देख रहा है तु मेरी बहां टटोलदा है तु मेरे स्रीर ते रोगा नो लगद है पजिना लोगां की पैचान तु का रैम उना रोगा विच्छों ता मैंनू रोगी कोई ने फिर तेड़े लोग खोद रोगी होन उने दूसरे रोगी ता पला रोगी मिटाने रोग ता ओ मिटाबे जो आप अरोग हो वे जिसनू सैंकरे हजारा आप रोग लगए होन ओ जे लोगां दा इलाज करे ता लोगां नू कुलेखा पावे ता आरमिक दुनिया वेचे लोगां दी कहनी दा असर क्यो ने लोगां दा परवाव क्यो ने ता आरमिक लोगां दे दसे ओए होई उपदेश दे मार्ग दे सरोते चालने क्यों ने क्योंके खुद उना देंकर ओ कमजोरियाने जो लोका नू छबिन दी ओ प्रेर ना देने जिना आउगना तो ओ लोका नू शुटकारे दापदेश कर देने उना तम्जोरियां ते उना अउगना दे ओ आप खुद मरीज हुन देने सद्धुरु जी ने इसे लेश समझाया कि किसे बीमार का इलाज करना हाकी कोई में जिड़ा आप बीमार है ओ दूसरे दा इलाज क्यों करे लोग गवाए है अपना ता नानक वैद सदाए मलार की बार महला पर बेला अपने मंदे अंदर रोग मिता फिर जिमें सरीर दे अंदर रोग ने ते में असादे मंदे अंदर भी रोग है इद्धास कार लिखते ने जिनों हदास वैद ने पुछ आजी मैं ते सरीरा दा इलाज करदा है मैं सरीर दी प्रीशा करदा सरीर दे रोग पैचान दा मन दे रोगानू दे मैं पैचान नहीं सकता पर ए आप ही दस्क देओ के मनुख दे मनुख केरे केरे रोगने मन किना रोगान दे नाल बीमार होय है हजुर दीने जुआब विचाख्या सी मनुखते माननों सब तो पहला हमेदा रोग है इस गुरू के पवितरस्तान तानगरु गरंद साहब जीवी पामुखतर हजूरी असादे मंते रोगानों अरोगता बख्षिन वाली है पाजे एथे आके सादे मंते अंदर अबमान पैदा हुंदा है हमेदे में लेंदी है ताए असादी आपड़ी कमजोरी है असिस्ते नाल कमजोर हंदे हजूर दी ने हुकम कीता लगे हो जीव को हमें रोगो जेहे सब जीवन की सोदर सोखो सुरी गुर्णान परताब महा कवी पाई संतोख सिंगे जीव बीमार है हमेदे नाल जीव अनेका भीमार है इस पासे देखोगे हमेदा बातावर नहीं नज़तावे का त्यागियां विच वैरागियां विच संसारियां विच परवारियां विच कारवारियां विच एक दौर लगी होई मनोख उचे तो उच्चा होंदा यतन करता है विच बड़ा कौन है? कि ओ मनुख बड़ा है जिस पास दुनियां दा सर्माया होई तर बहुती भारी लोग सर्माये तारा नू बड़े राहाँ देनें अमीर लोगा नू कहने देनें बड़ा आदमी है पदवी दे तौते अदे दे तौते कोई आदमी बड़े राह वेतानी लोग कहने देने बड़ा है आखिर कौन बड़ा है? इस दुनिया दे अंदर गुरु अच्छन तेप्ची महाराज ने इस जवाब विच परमाया है कौन बड़ा माया बड़े आई? गवरी महला पनिमा स दुनिया विच बड़ा कौन है? यहों कि इस दुनिया विच का माया दी बड़े आई? माया बाले दी चर्चा है, माया बाले दी महांता है, सेवा भी असी उसनों बहुत ही बारी समझ लेंदे हैं जो माया दी सेवा करें पर असी पुल जांदे हैं जोडे चार्ण वाला परतन साफक, कनवाला परतन मांधिन वाला बड़ा बड़ा सेवादार है। सारी संकत बेकर होके Google अम्रत कीरतन भानी देभी चार कथा कीरतन वे जुड़ी रणदी है। पर कुछ प्यारे अगदे पास करो के परशाते पुकांदे में, दाल बनादे में, लंगर तयार करते में और ज़िद मर्दा सुन दिये, सारी संगत उठके जाके परशाद चक दिये कि उन्हादी सेवा बड़ी नहीं है, प्याला को उसे उन्हादी सेवा भी बहुत बड़ी है, और ये सेवा करंते नाल बर्कतां दिया, महरांतां दिया है ओ विप्ती जो इतिहास विच्च सितारे बांग चंक दै, आजदी अज़ादी विच्च जो सब तुम पहला मोरी है हिंदुस्तान दे सब लोगा ने अंग्रेशां के हथियार सुड़ दे, पर हिस्ट्री केंदी ये, खोद अंग्रेश विद्वान लिखते ने, एक ऐशी विप्ती है, जिसने दुनिया में चरंदेयां, अंग्रेशां देरके हथियार नहीं संसुट थे, जिसका नाम पाई म महराज सिंग है, कुछ लोग सबकार नाल बाबा महराज सिंग भी कर देते, बाबा महराज सिंग, पाई महराज सिंग, ए बरकत कितों आई, अंग्रेशां ने खोद मन्याद, जिना ने बाबा दीनों आराम कर दियां किसे जिसूसी कर्मतों गिरतार कीता है, कह लगे अंग् पेज़ा दी किसमक चंगी सी, साडी किसमक चंगी सी, एससृले पाई महराज सिंगे नुए आशी गृफतार कीता, तो वजाप दी हिंदू सिख मुसलमान गी गर्व मनते ही नहीं संग, कि बापा महराज सिंग का गृफतार ही ने असी इना तिना फौजां दे मन बिच्चों एक अलकड़न लेके नहीं अशियों नो गरिफ्तार कर ले आए जो तो फौजां दे सामने पेश की था के दे साजी कुछ पिसमती सी कि उस वक्त बापा महराज सिंदी दे मौकतों इस शबत ना निकलिया के फायर कहने लगे और शिक्सी दाहिना असर सी कि जो ही उस वसमती सामने देखिया हिंदू सिक्रते मुस्रमाना तिना कौमन दिया फौजां बाबा जी दे सुद्कार वे जड़ोत बजों तरती दे लेड़ गे यां प्याना लाख फूज ए अमरती शक्ती है ए नामती शक्ती है ए सेवाती शक्ती है पर ए बरकत बाबा महराज सी जी नों कितों परापत होई के देने बापा दी लंगर दी शेवा कर देशा हमेशा लंगर विच बर्चन माद ने देगा तोनिया और दाल बनानी आठा गुनना लंगर दी शेवा कर देशा ते आस्ता आस्ता बाबा बीर सिंगी न अंगा बादी जीने ओना नू लंगर दी शेवा दी पूरी जिमेदारी सौंप जिए एक दिन दाल दी देग उपल रही सी दाल दी देग उपल जाया बाबा जी ने सुचया कि दाल दा नुक्सान हो वेगा किर्दी सिखा दिये कि मुठ इस देग विच पई हुई है किसे सिख्दी सेवा जाया ना जावे क्योंकि एक पहलू है जो असाटा गुर्द वारा परबंद सुदर जावेगा जो गुर्द वारे ता परबंद करन वाले सेवा दी पाहना वाले गुर्मुटा वाले नितनेम करन वाले वानी परन वाले अमरतारी होंगे ते समुचे तार ते साथे सारे समाइदा सुदा हो जावेगा क्योंकि एक एंदर मानुटा नो सुचच्चा जीवन दाते ने एथों सुचच्चा गुर्मुटा दा जीवन प्रापरतुन ले गुर्द कर वे सेवा करन वाले ने मैसूस करने संक्तां ठी करत कमाईः आहमे मन दी मौड़् तौर दे जाया खर्च ना करिए जस नजरी गुर्व कर दी माया आउन डिये और नो उसे निशाने नार उसे मिचार नार खर्च करने एक खर्च हो वे गुरु की आइमारतां ते एक हर्च होवे गुरू के लंगर ते एक हर्च होवे गुर्बानी दे परचार ते एक हर्च होवे अमर्द संचार ते एक हर्च होवे गुर्बानी दे कीर्तन ते एक हर्च होवे गुरू दे इतिहास दे परचार ते प्याला खो सिरीवा बेंटी जो कीती जारी सी असी जो भी चार का रहसा के समझन है कि लंगर विच आया है एक-एक मुठ आटा एक-एक मुठ दाल जाया न जादे नुक्सान न हो भे कई बारी लंगर विच परसादे पक दिया परसादे साड़े भी जान दे दाल भी ऊबज जान दे, सब्जी भी जान दे, पर लो की जलो जी कोई ने गुरू का लंगर है नहीं, गुरू के लंगर विच ले ते बड़े साब सुतरे परसादे बड़े साब सुतरे डाल सब्जी हर चीज बड़े पर कई वारी लोग गुरू के लंगर्दी कोई सेवा करेगा उन्हों बरकत मिलेगी वक्षिश मिलेगी महां महां पुर्षिदा जिकर करका रहा है दाल अपर कई और दाल कोई पतीले विट नहीं बटी सारी देख से क्योंकि लोगां दाख्याल है बाबा बीर सिंग साथ या बाबा महराज सिंग नों कोई बहुता वक्त नहीं होया सवा सव साल के रहा लंबा समय है कोई बहुता नहीं एक बज़र्ग दे बच्चे उना दियां अलेका कट नामा सुना सक देगे ऐनी लोगर उमर मिल देगे अजवी पज़र्ग बच्च बहुत लोग मिल जाने के जो बाबा बीर सिंग ते बाबा महराज सिंग दियां वीचारा तो हनों सुनाने ते नाल कैंगे साड़े पिता जी ने उना नों दे दर्शिन कीते साथ साथे दादा जी ने उना दे लंगर विच परशाद शक्या से बेंती जो कीती जा रहे से बाबा माराज सिंग लंगर दे विच संग दाल दी दे गुबल गई एक पासे सरीर है एक पासे गुरू के किर्दी सिखांदा लंगर विच दे हिस्सा है कि गुरू के शिखांदी के उतमा आई पही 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 ए दाल गद जावे नुफ़ाना हो जावे किसे गुरुनांग देख जी दे प्यारे दी डाल दादाना जाया न जावे और भाई मांजे गुरु के लंगर दी सेवा कर देशा है, तो गुरु अजय ने हुकम कितासी ह tą लंगलच्छों परशादना सें अब आई मर्जिस ज? जो देगा तो उंदे नहां गुदारा कर देशा, तो उंदे नहीं गुदारा कर देशा उन्जे तो लंगर शक्डियां कितना कितना प्रशादा दाल सब्दी थालियां विच्छ उन्दिये ते सोची गाए यसी गुरु का दा लंगर गुरु का दा अन जाया कर्म दा यतन करदेयां लंगर दा सुप्तार भी साथे मन विच्पूरा नहीं नगा बाबा महराज सिंझी सजी बाँ दे नाल दाल हिलानी शुरू कर देती दाल ठीक हो गए और नाल सेवा कर्म वालियां ने देख रहा कि इंड होए है किसे ने जाकि बाबा बीच सिंझी नों अर्ज कर देती ही महराज सिंझ रिच्प कराम आता गी है अजमत आ गई ये शक्त ही आ गई है बरकत आ गई है ता बापा बीर सिंग्डी ने अपने पास बला के आखिया महराज सिंग नाम ता बापा महराज सिंग्डा बोर्शी पर ये प्यारा तिलागला नाम बापा बीर सिंग्डी ने ही उनादा रखिया से एहो ही ओना दा सुन्शार ती हिस्ट्री विच पार ती हिस्ट्री विच सिक्र हिस्ट्री विच परशिट है महराज शिंग पास बुला के कहने लगे महराज शिंग गुरु राम तास्टी दे लंगर विच जूठे परतन माधर वालियां परसाते पकान वालियां सेवा करन वालियां मिच वर्गुराम तास बर्कतां बक्ष देने और देख आज तो ख्याल नाल रहने आज जो तैनो बर्कत प्रापर तो ऐसी आज लोगां दे सामने आगी है इस अजार्दे ताइं गरने प्यारना फोग सेवा बेंती कीति जारे ति सेवा यह सेवा है क्योंकि सवत ओंवडी शरीर नाल हथी सेवा करिये तामहान सेवा है अगर गुरू महराद में तन बख्षिया है ताप गुरू का सिख्ष दस्मंघ पेट करें सद्गुरू धी सेवा ले लंगर दी सेवा, तरम परचार दी सेवा, फिर गुरु की मालती लई सेवा, ए बख्ष करे, पर बहुती बारी हम साथे समाज वे चे हुई ख्यान मुंदा है, जेना माया स्यादा दे दे वे, अजी कह दें दे हैं, बड़ा सेवादार है, पर लंगर वे सेवा करने वालियान और शीकाट तर्जी दे, हजुरु जी दे सामने स्वाल है, कौन वड़ा, माया वड़े आई, पर हजुर कहन लगे नहीं, वड़ा हो है, जिसने प्रगुदा नाम से मनुदी दे, सो वड़ा, जिन राम, लिव लाई, दोरी महला बना, क्योंकि नाम से परताब तवारा ही, क सेवा करने वाला तानता दोख भी मिट दे, सेवा करना अग्माने रोग दोख भी मिट दे है, तो केहने ने, कि हजुरु नो जबे उन्ने कुछ से आजी, मन नो केड़ा दो कहे, ता हजुरु ने आख्या समकों बढ़ दाऊते, पहला रोग हों में है, ये हों में मिट अद्मी मान से तरोगां को बच शकता है मंदे अंदर कम्सोरियां हमें दो ही ता पैदा होदीयाने बचा जटों तक माँ पे बाप दे कहने में पीछ उन्दा है ओदों तक कोई ओदे गाल नहीं पेंडा ओदों तक पुलीश दे पास नहीं जांदा बाज़ों वो समझ लबे माँ बाप बुटे होगे ने मुंता में अपनी मर्जी कर दी है अपनी मर्जी करन दा स्वाल ता हमें तो पैदा हो या तो हमें नहीं सी उदों अपनी मर्जी दा स्वाल नहीं सी पैदा हो शिख भी जड़ों गुर्म जादा तो उल्ट करता है, शिख जड़ों सिखी विचार तारा तो उल्ट करता है, शिख जड़ों गुरुते दस्यों होई मार्गतों गल्द मार्गते चलता है, वो तो भी कोई कार्ण होंदा है कि मानविचहों में आ जाती है, वो तो मानविच गुदियों के, नहीं ता सद्गुरु दी ने ये पांच कारा दी रहत, एक गड़ है, एक किला है, सुभा भी नंदन अरज कीती शी, के साहिब गुरु को भिशिंधी महराज ने, एक ऐसे किले दी स्थापना कीती, अनंद पुर्दी पहाडी पे उपर, जिस्ता नाम उनने के गड़ रखिया, ते नाल कमिया नों समझा दिता, एक ऐस्ता गड़ हर सिख दे सीस उपर होगेगा, सिख दे सिर्व पर जो के सहना है, एक ऐस गड़ है, एस गड़ सिर्फ आनंद पुर्दी तर्थी उपर ही नहीं, ओ स्थांते होंते बाव्यूद भी केस गड़ हर सिख द जे सिख नों जे सिख भी जाओ, यूकि जे गुरू गड़ सिंधी ने हुकम की तासी, जे ना सिख केस कर दे अंदर रहे गा, दुनिया दी कोई ताक्वत और दावाल नहीं मिंदाता सके, शायदे से लिस सरकार ने हुकम की तासी, साथ महीने हो रुक जाओ, कहन लगे मश् साथ पैर रुक जाओ, साथ कडिया रुक जाओ, क्योंकि हदूर समय देता है, जे ना सिख केस कर दे दाएरे बिच रहेगा, दुनिया दी कोई ताक्वत दो देता को पहुंच नहीं सकेगी, जोनों सिख केस कर तो बाहर होया, तमाम पुर्याईया ने उन्हों केरा पाले है तमाम पुर्याईया तो ओके रहा होया सिख बचाओ नहीं प्राबद कर सकेगा, ये सिख ने बचना है, तांदे तौरते, ये मान सिख तौरते बचना है, खिमा करना, पहला रोग मान दे अंदर पैदा हो रहेगी, तमाकू पी लिए की हुंदा है, मान आखेगा, शिराप पी लिए, की होँएगा, मन आखेगा, ये थे अंगिनत लोगाने केश नहीं रखे होए, मैं भी इस पासे तौरत हुआ, पहला मन कहेगा, पहला मन होए प्रेव ना प्रापत होएगी, पहला मन, केश गर तो पहला मन बेमुकुद है, ते फिर असी शरीर तौरते बेमुकु यह साधे मंदा निवास केश गड़ विच रहेगा क्योंकि केश गड़ वो हो है जिते अमर्त दी बख्षिश कीती गई जिते अमर्त दाचश्मा फुटेया जिते गुरु गुबिन सिंजी माराद ने सिर्फ नाम लिक्वान वाले मार्जी बने अदा नहीं सही ता औरते जो तो प्रेम खिलन का चाओ सिर्फ तर दली गली मेरी आओ इतमार्ग पैरतरी जै सिर्दी जै कान न की जै स्लोग वारत वरीग महला पहला सिक माधी बना है सिक माधी बने अदी गिंती वे शाम लिए जिस सिक आपने आपनों जीवता समझे अजे उन्हें सिखी दी पूरी शोह नहीं प्रापत दी योग एचे प्रेरना है पहला मरन कबूल जीवन की छड़ आस ओ सबना की रेन का तो आओ हमारे पास मारू की वादक ने महला पनमदू जीवाद ति ए वी चार प्रापत ओ ये की केसगर्दे के लिए विच रहनवाले ले हां सिखते शी सुपर केसगर्द है और एस केसगर्दे के लिए विच रहनदे होया खोपर्या था उतरवाली तिया और आपना सिद्ख न laughा रेया आपना सिद्ख न दिता तो गुर्म यादा जिसनों सी गुर्मत केंदे ओ है किसे केश कर दे दैले बिच रहे केश कर दे दीवार मस्बूत दीवार अंदर जो सता ताता नालोवी मस्बूत है ओ है दीवार गुरु की अमरती बख्शी होई रहे इस केश कर दी मस्बूत दीवार जिसनु तोपा ना गिरा सकीयां जिसनु तैंक ना गिरा सके कुद लोग पामें चुराशी विच मुश्करा दे होनगे पर जंग दिना बात यो ना नुसम जा गई जिसनु असी ताना चांदे साँ ओकेस करतां टैर नहीं सक्या ओ केस करता हूँ भी दुनिया विट काएं मैं और आज एक दिसी सुपर मौजूद है तो ओ केस कर दी दीवार अमर दी रहत मर्याता है पांज पकारा दी रहत मर्याता है जेड़ा इस दीवार दे अंदर रहेगा दुनिया दी कोई शक्ति औनू टाद नी सकेगी गिरा भी शक्ति दिवारां गिर्दियां ने पथरां दियां दिवारां गिर्दियां ने इटां दियां दिवारां गिर्चांदियां ने लोहे दियां हजुर गुरु गुबित सिंगी महराज ने हुमासर जायंता जिकर कीता है उन एक ऐसा किरा बनाया फैसी एक दिवार तों दो दो तों अगां सात दीवारां सात गातां दीआं फिर इत्त दी फिर पथरां दी फिर पानी दी जील चाहर चन्थ तेरे भार वो ना अच्छत दे het רिया तो ना अध गिला मेभूध रिया एजियां सारी दिवारां तोड़के पुमासर धैंता अंद कर दिता गया उदान तो हो गया उदानाश हो गया क्योंकि एजितां जो पन्य कतन आसबद रख दियाने उटे जान दियाने, मिट जान दियाने, मुख जान दियाने पर गुरू की बख्षी होई अमरती रहत मर्यादा पत्थरा दी नहीं पर पत्थरा नालो मजबूत है इसे नाल पहाड़ा वनके लोग भी टकरा के जूर हो जाने ये लोहे नालो मजबूत है हाँ देडा भी विखती, इस अमरती रहत मर्यादा दी दिवार दे से पिर केस गर विचरत है, ओ काल तो उच्छा हो जाता है, ओ मौत उच्छा हो जाता है, ताइयों, अब दा फौजा ने देख कि आक्षे ऐसी, मुकावला ते उना नाल करिये, जिना दे सिर कटे जान, ते को तर्पी ते दिख पहने, इना दा कादा मुकावला, असी सिर ही कट सक दे हां, कोई कटेगा कि स्री ही कटेगा, जाना को मुस्री का, कोई कटेगा, ता कहे देने, सिर ही कटेगा, इस तो वास्ता कोई काल नहीं हो सकती, कि सिदा आप कटेगा, कि सिदा भी बां कटी जाए, कि सिदा सिर कटे आजाए, पर दूसरे पास से, पाकस्तान देख मुश जूर शायद में, इन करापी वी चार्क ने ए वी चार्क ही है, कटते भी चलो, बढ़ते भी चलो, यहां सर भी बहुत बादू भी बहुत, प्याला खो, सिरी वाई, कहते ने, कि एठे ते सिर्वी बहुत ने, ते बाहां भी बहुत ने, मुकालहों नाल करिये, जिनादियां बहां कटते ये, सिर्व कटते ये, ते उतरती ते डिक पहन, एते ते सिर्व कटन तो बाद भी जीवन वाले लोग ने, इन अदा मुकावला कौन कर सकता है, जीवन मुकत सो आखी है, मार जीव है, मरिया, आसा चंत महला जो था, साड़े इतिहास मेंचे, बाबा दीव सी जीतों बदे नगतों बाद, एक होर सिख भी बिना सिर्व को जूद्या है, सिर्कटे जांतों बाद भी, उन्हें मुकावला कीता है, इल्टियां दा जंग, बाबा राम सी जीवे दी, पंद परकाश ग्यानी ग्यान सी जीविचे, उनने ज करकीता है, प्याला को सिर्वा, आ कई वारी जो असी इतिहास किशबद कह देंदे हां, बंद की रहेगी तो ग्रंद की रहेगी नाच, ये बाबा राम सी जी बेटी बनों, अर दास मेंती की ती कोई सी, उनना दियंश मेंश मेंचों, एक परवार दास नाच सले कर दे, दिल को सिर्वा, अजीब भी चांस आरामा सुनाईयां, जिन अदा जिकर को जिक ग्यानी ग्यान सिंधी ने भी पंत परताश बिच कीता है, तो केंदे ने, जिस तरह बाबा दीव सिंधी देनू, सीस तली दे रख के लड़ दे दे के दुश्मन दियां फोजां दार दियां, इस इसे ही तरह बाबा राम सिंधी नू सीस्तों बिना लड़ दियां देख के गिल दियां दियां पोजा न सुगयां, क्याला खोब सिर्वा को ली बाबा फकीर CHRISनG दे रहन वाले संद falls बाबा फकीर चंद दे आइश्व और सब्सक्राइब तो वेंदी का लियाशान मुकारला ओना छाल जिनना दे सिर्कटे जांते डिक पें मगर जिनना दे सिर्कटे जांते उना ने फिर पहला नारों फिर्वान होके लड़ना है मौतों ना दे सामने के में रह सक दिये मौतों ना दे सामने के में ठैसक दिये पर ये जीवन केसगर विच रहें वालिया नों प्रापत होंदा है ये सिंदगी केसगर तुम प्रापत होंदी ये दुनिया दे और किसे केंदर तो ये चीजा नहीं प्रापत होंदी ये ये जीवन सिर्फ केसगर तुम प्रापत होंदा है ते सिख ने जिस तरह हमेश्यां केस गर्दे सन्मुक रहने है गुरू ने गुरू गोगिल सिंग जी ने जो हार सिख लेसी सुपर केस गर्द सवार देता है सदा देता है केस केस गर्दे भी असी हमेश्या सन्मुक रहने है लाला को सेवा, खिमा करना, जेड़ा एस गर एस कर दी हिपास कर नहीं कर सकता, वो अनद पुर दे केस कर दी के में हिपाज़ु कर सकतेगा, जेड़ा एस कर वास्ते कुर्बान नहीं हो सकता, वो अनद पुर साफ दे केस कर वास्ते के में कुर्बान हो सकतेगा, ये में जूर बेंती जोशी का वैसा ये बर्कतां के इस गर को प्रापत हो दियाने इसे लई गुरु पुबिन सिंग साथ जी ने से कनू हुकम कीता है कि वो अनन्द पुर्दा वासी है वो दा जन्व ही के इस गर विच्चो हुना है और के इस कर देतारे विच्चो सने हमेशा चलो है इस अनसार चलन है तो हजूर ने हुकम कीता दुनिया विच्च बटा हो जिसने प्रभू दे ना विच्च आपनी ब्रती लगा देते हैं हां केस करते किले मिच्च निवास रखन वाला हमेशा नाम विच्च इकन्दा यतर करता है नाम सिमन्ती कोशिश करता है नाम जपन्दा तनाम आकाल पूर्ख वेंदू ने एक ऐसा तन वख्च या यह रखते हैं दूनिया नाष नहीं है दुनिया का तन्दा करे किसे मनुख पास हो दाै करे किसे मनुख पास चले आज़को एक तन करे स्दैविस दिर नहें दे इसे देश ले महान सकूत बर्नार्ण शार्टों जितों किसे ने पुछिया की शाले, सरमाया दे, रुपए दे, समद मिश्कुशी तुसी कुछ कहना चाओगे, तैस महान भी चारत ब्रिटन दे जिन तक ने को गल कही सी, कि रुपएया बोलता मतलब है, कि एक ओमदा रन्द है, अज बरतानिया वाले आपास है, जपानिया प पास भी जा सकता है, इसे प्रेट बलो आग्मी पास भी जा सकता है, क्योंकि एक ओमदा रन्द है, है रुपएया बोल, दुनिया पाते से के बोल ही ने, इस लिए जिन तक ने आखिया, माया दे सबन रिट की पुछ दे हो, एक तांसते रन्द वाली चीज नहीं है, एक ओम पुन आवे जाए, साचा तां गुर्मती पाए, तनासरी महला दी जा, दोना तना दा जिकर का दे है, इस घचा तन है, और एक सचा तन है, नाम तांदे मुकाबले ते ऐ चीजा नहीं है, जाद गला, बहुत गरीबी, पर नाम तांद पास है, इसलिए राजे आउंदे में, महरादे हम देने, पर हो कितनी दृखता नाल केंदे ने, कि हमरा तन मा तो गोबिंद तर नी तर, यह सान तन कही है, जो सुख प्रपर गोबिंद की सेवा, सो सुख राजन लही है, आशा कभीर जी, राजन, मेरे पास क्यों मेरे मुष्यद ने, मेरे गुरू ने मैंनों तन दृखता है, वो दे मुकाबले ते, और दुनिया दे तन नहीं हो सकते, दुनिया दा तन, दुनिया भी तरीके नाल प्रापत होंदा है, मंदर नाम दा तन प्रापत होएगा, सिर्दे बदे, अपना धीवन अर्पन करिये तां के ते नाम तान पुरापत हुंदा है कंचन से उपाई नहीं तोल मन दे नाम लिया है मोल गौडी कबीर जी हीरे जवाराता नागनी राजिर नाम इलता ए मन देना परिदा है मन ही ते देना उखा है मन ही ता निता नहीं जाता समाज विच बेचैनी क्योंकि मान सीदे नहीं सकते बचे माँ बाप नो मन देदेन तुनिया विच कोई अवलाद देकार दुखी नहों बे बड़ी अजीब चीद है अवलाद ये नहों बे तामी बड़ा दुखत लोग मंता मंदे में अर्दासा करवा देने बेंचिया कर देने कि जी अवलाद हो बे जी ना हो बे ते तामी दुखत जी हो जा बे ते फिर वो आग्या कारी ना हो बे आग्या ता पालं करण वाली ना हो बे ते तामी दुखत इस देश विश कियों लोग दुखी ने इस लएई के अलाद आग्या ठारी बची आपड़ी मर्जी करते बची आपड़ी मर्जी करते आप एक सिंझ ले कारकता कर्मतवाद एक प्रेमी कहन लगे साथे कर चलो अजी बैठे ही साथे उनने अपड़ा रोना रोना शुरू कर दता एदा अमीर आदमी है सरमायादार है पर दुखी है कहें लगा मेरी ना नूदी बंदी है ना फुतर दी बंदी है इससे तरही चलता है एक एक करकर एहा अग है एक करा करा बिचे बाद ये चीज़ां क्यों होती है परवारा बिच बेचैने पती बतनी दे दरम्यान खटबट बच्चियां ते माँ बाप दे दरम्यान उल्जा क्योंकि मन नहीं इतनु से लिप्ता जाए मन देना उखा जाए सब चीज़ां आत्मी देशक लेने और लोग दे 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 पर मन नहीं दे दे ताईयों राजे जन क्यों हिशी अस्तावकर नियाख्या सीराजन तेन चीज़ां दे दे तान मान तान ते तेनु ग्यान दी गण सुना देंदा उन्हें आख्या जी लोग मैं तो अनुमान दे देता ते तानुवी दे दिता, तानुवी दे दिता कहने लगे फिर इस कोड़े से क्यों चड़ना है तानुवीच मेरा हो गया ते तू चड़नता यतन क्यों करता है तेरा शरीर भी मेरा हो गया अगे जी मेरा मन कहनता है मैं कोड़े से चड़ना उन्हें आख्यां तेरा मन कौन होंता है, जीरा ए आख्ये कि मैं को अड़े उपर चना, मन ता मेरा ओ चुका है, उन्हेरी मर्सी नाल तेरा मन कम करेगा, मेरी मर्सी नाल तेरा शरीर कम करेगा, मेरी मर्सी नाल तेरा तानुबरत्य अजाबेगा, तो कुछ नहीं कर सकते, वो वो अडोल हो गया, वो निस्जिन्त हो गया, और जदो ए स्थान ते खलो गया, फिर ज्ञान हो गया, बस केश गर विच रेंड वाले था, तन भी आपनी मर्जी नाल कुछ नहीं कर सकता, या चक्र मारी जावे जोगा से नुआंगे, मगर क्यों यो आपनी मर्जी विच नहीं जाल सकता, सिख दा शरीर आपनी मर्जी नाल कुछ नहीं कर सकता, उन्हों गुरू दी मर्जी नाल चलना पवेडा, असी दोना कम जारी रखना चांदे, नाली गुर्दवारे विया करता, बच्यां दाते फिर नाल कैदे ने अनॉसमेंट हो जान दिए गुरू कार वे जी, अकि जी हुन कलब जाना है, कट तो कट गुर्दवारे वियता है, नाल आसमेंट हो, वे भी ऐस ये तो हुन कलब जाना है, वारजी लामा होके अट दिए ने, अरदास भी नहीं दी पिर केंदे ने, जी हुन असी कलब जाना है, नहीं, सिख दा शरीर आपनी मर्जी नाल कु क्योंकि उस शरीर तान गुरू नो दे चुपता है, तान गुरू नो देता जाना है, उनता पता नहीं, पामें तबदील ही होगी होगे, क्योंकि कई खिसमान आल अमर्चकान दे, अजी हां काम गय ताम थे, अमर्चकान वाले आंदी पोटो देखी, उन अनने बड़ियां जो रापा में सुफेद पाईयां हुँएं, मैं क्या तान नहीं, प्याला खो से, ये अमर्चकान वेले भी ये चीज़ां सी, प्रम प्राय करीती नहीं निभामांगे, ये तां गल्क में बढ़ीगी, बेंती कीती जारी सी, प्रम प्राप्रातन वर्यादा सी, जो दिहाने प्राप्रातन सी, जो अमर्चकान दे सांग, राशनों याद है, और कई बारी कुष्किस्मती भी संधिये, प्रंधरतन संध्यानी ग्यानी कोई बचिन शींगी खाल सा पिड्रावाले अधाल, जिनात्वने कांच राग राशनों होए, आव जी कई वारी, अमर्टा पामें छोटी होड़ी सी, कई वारी अमर संचार वेच नार लगा लेना, प्याना को, उससे नीवारी, अमर संचार वेच कई वारी नार लगा लेन ते जिस वेले कोई अमर तब लाशी शक्रवास ते आना सी, आप दा जाओ जलाल ही ऐसा हन्दा, प्रवाब ही ऐसा हन्दा, तो गिदासने वी अमर दुपान होना तो किता है, तो जिस वेले अमर शक्रवाला अब लाशी, उन अंदर जांदा सी पंच प्यारियां साहबाना ते पास हज विचबटी, शिरी साहब देगा होना, और आपका जाओ जलाल ही ऐलाओ को पुछंदा सी, तो आपने जजबे विच कहना, किस वास्ते आएं प्रेमियां, आदमी कम जांदे सा, दर जांदे सा, लोग धर धरा जांदे सा, कम जांदे सा, फिर सेवा दासम जांद जो पुछन एंज कहने, ते फिर वेंथी करनी आमर्चक्न वाले ने मैं अमर्चक्न वास्ते आएं, तो फिरोकम कर दे सा, आज तो आपना तान, आपना न मन, आपना तान पंथनों देवेंगा, अलपन कड़ेंगा, आपना सी आज तो पंथदी अमांत समझेगा, ते दे ता फिर अमर चिकाना पैना बैट जाओ फिर अमर तयार होना प्याना को उसे। शेखदा सरीर आपणी मरसी नाल कुछ हरकत नी कर सकता। मुचकर मारी जावें, गेरे मारी जावें। पर क्योंकि जिस्ता सरीर है फिकर उन्हों है। इसलिए उन्हें ऐसास करवाया प्यारया ना तूराता राम कीता ते ना मैनुआ राम कीव गंदता। क्योंकि आपनी चीज़नों संभालना प्रेंदा है। कर चाहें कि इजा सम्भादा तूरों कीमती मनका थे काचे कीमती लाल गंदी नाली वेचे डेकपावे, कोई चाहेंगा। फिर गुरू भन का चाहेंगा, कि जोन्हों देखर ना जोगा शिवें। कैसे गंदी नाली वेचे देकपवे। तो कि शरीर सिक्र ने ता दे देता सी, उन्हों कवाली करदवाले नुख्यकर सी, जिस्ता शरीर सी, उन्हें संभादना सी, और सम्हाले आवी, इसली महापरश्य एक पंगती लाइंग पड़या कर दे सान, गुरुदी देलोड होवे, होवे दिशमेश जया, जैसे दिशमेश माता गुजरी देलाल दी, सारी रात पैरा देवे, आप चौंकी दार बन, पाप अगविच्चों लवे सिक्नू निकाल दी, जो के रखन जिसना सरीर है, उन एक पैरा देना जिसी, उन उफिक्चिसी, मेरा एक बेश कीमती लाग, कि ते गंदी नाली बिच देखना पर देखना पर, हाँ जदों कोई केस कर दित रहेगा, मेरा अपनी मरसी नालोगा, सरीर किसे पासे जा नी सकता, सरीर कहे, कि मैं हुन कलब विच भी जाओ ना, गुर्द वारे का हो आया, परके में जा सकता, क्योंकि शरीर गुरु दे चुक्ता है, शेख दातान वी अपनी मरसी नाल से खर्च नहीं कर सकता, एक तरीका दस्यासत गुरु जी ने, जी नाल नहीं जा सकता, जी नाल नहीं जा सकता, शेख दे मन दी तमाम इच्छ समापत हो गई, जदो हुक्म होया, मन बेचै सत गुर्च के पास दोड़ी सुक्मनी महला पना, जनो मन गुरु नों अरपन कर देता, जैसे आपनी मरसी के में कर सकते हैं, बस मन मत दा ते गुर्मत दा एहो परक है, शेख गुर्मत मार्च के चलता है, अपनी मातों ने त्यार देती है, गुरु दी मातन साथ चलता है, ते मन मत देढ़, मन मत यहां जो है, उन्हें मान दी मत मताबक चलने, जो मनने आजिआ हो कर लेंगा, ओहो को नी करना है,। नहीं, शेख ने असल अन प्रापत कीता है, नाम तन। पे नाम तन। जिस जनग के पाला पाला है, सोरी पूरा सहा इत्सलिद Baker महला कीता है, नाम तान के कदे कोई चुडा नहीं सकता, कदे नाश नहीं हो सकता और एस तान नो दुनिया ते तान ते बदले प्रापत नहीं कीता जा सकता दूसरे पास ते नाम नो चंदन ते रूप विजवी वर्नम कीता है नाम एक चंदन है, ते चंदन तो आरा ठंद है मनुखनु ठंदे के प्रापत हुन दी है। रिशिया ने परेरना तर दिती सी के मठ्षे टे चंदन तां लाउनाए पंड़त जी तो आठे मठ्षे वेज शांती रहे। क्योंकि जितनी ये शांती है मनुखता ते अंदर जितनी बेचैनी है ये मनुखते मठ्षे तो शुरू हुन दी ये मठ्षे तो रिशिया ने पुरादम तरीके लाल दस्या कि ये चंदन लगान ता मतलब है तेरा मस्तक ठंदा रहे। तेरा मठ्षा तपे ना जिस वेले ब्राम्र दे हांठ वे शुरी आ गई उने तिका भी लाया ओने तेड़ तो तीभी बद्द्धी गावानु भी कतल करे क्मानु भी कदल करे ता सद्गुरु जी ने पुर्माया मत्थे डिका तेड तोती कखाई हाथ छुरी जगत का साई वारा सामाणा उन्हों क्यों बरामन आखते हो उन्हों कि साई आखो ओदे मनुखता दा कातल है इंसानियत दा कातल है पार यहाँ अपनी मथ्थे ते उदिक्का लाई जावे ओली हुद दिक्का भी बनाउती हो गया बनाउती बन गया ताँ चंदर्ण ठंड है लोग इसी तेट्व खुरागक लानदे शन मथ्थे ते कि मस्टड ठंड़ रहे पार एस चंदुन्यावी चंदन ने पंड़ते मठेद उपर उल्टा असर कीता चंदन ने मठा थंडा करंदी बजाए आगवां जिला देता माथ है त्रिप्टी द्रिष्ट करूर बोले कौडा जहबा की भूर आशा महला पर मठेदे तेनवाल पैदेने क्योंकि पंड़त दे अंदर करोध है द्रिष्टी प्यानक है बहुत प्यानक है बहुत गरूब है बहुत प्यानक द्रिश्टी है बहुत प्यानक नजर है उस नाबाक रूह दी चुडासी हर्मंदर साहब दे हमने तुर बाद जितनी आ तस्वीरां देखोगे प्यानक दे ड्राउनियां हो नहीं जिमें आपने कर्मतों खुदी और शर्मसार हो रही हो जिमें ओर रूह बेचैन होठी होगे उदा रंप ही बदल गया रूप ही बदल गया तोकि माथ है त्रिफ्टी द्रिस्ट करूर बोले कोडा जेबाक की पूर ऐसी इस तरी एक राम हो पाई आसा महला बेंती का रहासा चंदन दे टिके ने उल्ट असर कीता तमोगुन पैदा कर देता पर नाम ऐसा नहीं कि किसे इन उल्ट असर हो जा गए ये थे थे केंदेने चंदन मेंच भी इनी ठंड नहीं ना सर्त रुत मेंच इनी ठंड है ना दुनिया दे ओर तरीके एना ठंड सीतलता का दान दे सकते ने जितनी सीतलता जितनी ठंड के वह गुन जी दे नाम बेंच देता है चंदन चंदन सर्त रुत मूल न मिटई काम सीतलती मैं नान काज बंदरो हर नाम जैश्री की वार महनला पड़ी एवो इकार नर्ग जल्दा है दोस्क दियाग पढ़ पढ़ अगन सागर दे लहरी पढ़ पढ़ अगन सागर दे लहरी पढ़ जैमन मुखताई है मारू सोल है महनला दीचा अगंदी सागर नर्कांदी आख अगर सागर वांग पढ़ पढ़ कर देए इस विले आख बाल देए उड़ी अवाद पढ़ पढ़ करके दो पेटी ओ शब्द हजूर गुर्व परमेश्वर्दी वर्ण करते ने पर ओस नर्क दी आख विच जालते बालते जीव पुकारा का रहने जदो राजा जनक नाम देखन वाला पहुंचे आख उसारे सी दिल हो गया ओ आगी बोड़ गई ओ सारा वाता वर्ण थंदा हो गया फिर उन्याख क्या तो अनू छड़ के नहीं जाता तो अनू ने थो लेके जाना नाम दा फरताप नाम दी थंदे के जलते बालते नर्कते नर्की दी भी थंदे हो गया नाम सिमरते हैं, सिमरते हैं, यह साते अंडर तमूग उना कुरोध पैदा हुनài है, दाश्मिय के विर्सकीती सी बीरता टे गुरोध विक्स्पर कहिए, जिदू कुरोध पैदा हुन jij, ता वो दू इंग पर्दीर हुनogen साथनू नाम चंदन दी, यह ठेंड गपरापत नहीं करें असाधे अंदर अजे नाम दी कणी नहीं आई नाम दासन नहीं करें नाम चंदन है वो याद आज स्रीय महले तुझे के पाट कहां दे ने गुरु अंगर देव जी दे शरीर विच्चों एक खोब खुश बहु आ रही सी एक महिक आ रही सी ओ जिते भी सन ओ महिक सी ताहि दर्थ है खुश्बू अगास दर्थ है परविठ हो जाना वर्दा को हो जाना ताहर में केंदरां ते खुश्बू महकाई जान दिये क्योंकि सतकार नाव है श्रीय मंदर साहब विच्चे गुरु राम दास्ती दी सेवा लिए अने का श्रगालो अमृत वेले खुश्बू ताहर चीजना लेके पहुंदेशन ते गुरु राम दास्ती दी सेवा विच्चे जाना अर्पन हो जाना ते गुरु राम दास्ती आनो असल खुश्बू देन जिस नाल साधा मां में कुट थे तानता कले में के गई एदे विच्चो तबदू ही निकल दी है इनी गंदा परसमनो खेदे हम्मलीनन मजार गर्द गंदा नान क्यात गर्वेन यद्यानयो महला पत्वांगा था शरीर नो कितनी हैं खिश्बू हां लगा लगा लए है तो कि को लोग लगा दे ने ताहिए इनी है चीज़ा मैं दिया विच्चिया ने और बंदिया ने ये कोई ना लगावें ताप ए जीज़ा बंदो ही बंद हो जान पर एस शरीर विच फिर भी बदभू बदभू रहती है रातनों हातनों तोके समों स्वेरे उठ दे आपने सासां जो ही आपनों ही बदभू होती है स्वेरे फिर उठाओ बरश करो पर सिंगा दी बोलनी विच एदा उठस नाम होौर है voisओ देब शुवा स्वेरे की सी खांते ये फगौत दे बोले विच जीजाओ ते सीज़ा दे पंत दे बोले विच केवने लग माजना दादनों माजना कोड़ करते सके मूं माजना दांद माजना करते साफ करते। पर हुंता सारी दुनिया भी काहा इचा सिस्टम चलता है, मुख मादेना तक काट कोई करता है, दातन लोग काट करते हैं पर गुरु क्याने, पंसदे बोरी चाल भीचे मुख मादेना दातन मुख आख्या तंदा है आपने सासां विच्छों बर्गुआ देहें, आउड हाट दीने, स्वेर्दा समंदर अच्छा हुंता है, माता वरुची कुंदैता हाद दीये, आउड देनु भी आद दीये कितनी अच्छी हैं चीज़ां सरीर ते लगा लो, सरीर विच्छों कुषीना आवे का बर्गुआ पे की, पर मांदी कुछ गुरु राम दास दीदे, दारते साथी आवाल भी में, परवान हो जावे, ओ साथे मन में का देन, यदिने साथे मन दें अंदर में का दे, सुजीत राम पुरी दी, एक कवता बहुत दास दीदे, और अखी इला सेंटेंस है, दस जापला मेरे चनना, इस दे, इस दिल ने कद है चन दन बनना, में एक परी को इवादा बुला, अर्शांकों लहरा दे, सुजीत राम पुरी प्याना खो, सुजीत राम पुरी दीदे, दास ज दना का, तु मेरे चनना, इस दिल ने खश्बोई बनना, में एक परी कोई वादा बुला, अर्शांतों लहरा दे, तु चन्दन है, तेरा नाम चन्दन है, मैंनू दास दे जा, ए मेरा दिल कदो चन्दन बनेगा, इस मेरे दिल वित कदों खश्बुला बेगी, मैं जतन सा क अर्शांतों लहरा दे, तु एक ऐसी हवा बगा दे, अर्शा तो एक खश्बु वाली, बमन चला दे, हवा चला दे, इस सारी मनुक्ता दे अंदरों, बदभूस मापत हो जा दे, मनुक दे अंदर भूस है, जिनों किसे दे अंदर थोड़ा जया, हमकार पैदा हुन रहा है चार पैसे आ जान, कोई पद्वी प्राफ़त हो जावे, फिर जनों आमान आंदायते लोग कहने हैं, ओदे बड़ा बदभूदार आदमी, ओदे अंदर बड़ी बू है, सारी मनुक्ता दे दिला दे अंदर बदभू है, हे गुरु नानिक साहब है, तु रहमत कार है, ज्छे की जे की आपनी रह Competition दे नाले आपणे नाम अपंई पगती दी चंदनदा को गुला आ ही पेज दे में, हवा दी के लखर ही पहिल दे में, मैगपरी कोई वादा बुला अर्शा तो नेना दे, Udhu जाता हुआ हवा क्योंक आंटी तो नाम आश्यम तो आया it ज़ो के सेदा जीवन में तरह है ओदे चौकरते जितने लोगां देने ओखोद चंदन हो जांदे ने तायों के देने चंदन निकट सब चंदन हुई या बिलावल महला जवता दस्परिया चंदन दे नसीक रहन वाले सारे चंदन हो जांदे ने तायों पगल कबीर जी ने पुरमाया है कि बही चंदन का बिर्वा पला बेड़े उर्टाथ पलास वो एकी चंदन होए रहे बसे जो चंदन पास सलोग पगल कबीर के नाम जुकरवाला चंदन ते रुखवर का गुर्मख गुर्शिक जित्थे ओवेगा ओदे नसीब कोई आजावे ओदे अंदरों महग पैदा हो जावेगी ओदे अंदरों फिश्पूर पैदा हो जे आज दो नौ जिवाना नो देखी दा है गारगाद हो जान दा है देला आज ओथे लंदन भी हमसे लोग छोट छोटे बच्या ने शबद पढ़िया बड़ी खुशी होई देडे ये थे जन्मे ने शंद पर देशान बानी दाकीर कर देशन बड़ी खुशी होई बड़ी परसंताथ होई आना उजवाना नो देखी दाए गारगाद हो जाही दाए क्योंके हम उमर ने इस वास्ते भी चाहां चड़ता है और पेदीना लोकां उपर पविखत है कौमा दा दुनिया दा प्याना को स्रीवाद कहने ने कौमा और पविखत जर्मनी देख भी चार आल नेा क्या है कौमा दा पुविखत देश दा पुविखत संसाद दा पविश्यत बचे दी मुठ्विट है क्या धने जृंने को अकि जो लॡ़ नहीं साय। शक्तियां हर वहां को ना दे सामने रुड़ गई यां प्याला को सिरी जदो सिखी दी सारी नौजवान पनीरी और छोटे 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 बच्चियां दा ज़स्पा अमर जीवन दे नाल खोलेगा नेरू परवार्दी ताकत उनुपला काइम रोख सकेगी मोर सकेगी उनुप पर तिनार्यां में च रख सकेगी नेरा को सिरी नुपना इस वास्ते खुशी उन दी पर क्यों जिसनों इस पुछीत है वे त गल केंदे पाई जबीर सेंदी आये सान बस सानुपां उनने प्रेजना नाले दीन प्रापत होये उनने सोगत नाल उनने संगत नाल असी इसपा से आएं हैं कोई सिंख है रहा है अजी कलमा में जान दे सा अरे उना निसंगर दाफल है चंदन जित्थे भी जावेगा उन्हें आपनी पिश्गुरु भी खेड़नी है आपनी महरक मनदेने सा सिक दा जीवन चंदन वरगा है पर जेग भुरु दी रह्मद हो जाए है उन्हें अधे अंदर नाम दी कनी होई नाम दी बरकत होई इसलिक वीर ची कह देने जदो नामी मनुक दे पास कोई जावेगा ना हम सिमर्द करन वाले ने पास कोई जावेगा उदे जीवन विच महग पैदा पूरे तो अज समापत करिए वाकी कल ते रज करांगे क्योंकि समग हो गया है बर मिंगम भी किसे परवार देकर समादों से उथे भी हादरी पर नहीं क्योंकि ये मसमून ताइसे ने एक जनम नहीं करोड़ा जनम ले लेए और युगा युगा तक बियान करी जाएए एतामी मसमून समापत हों वाले ने सिर्फ ये ना कैना जाहांगा शायद आत ही नहीं है कोई महबत के वसाने की सुनाता जा रहा है जिसको जितना याद ये गिलमरादा बाद और जो गदीखियों करना इसलएए आईए गुरू के अदास करिए कि गुरू गोबिल सिंग साब जी ने जो अनद पर दी तरती थे पहार दे उपर केसगर काइम की पैर सिख दा उप सिख हो चुन जनमे आदे और गुरू गोबिल सिंगी ने बक्षिश की ती एक केसगर हाँ सिख दे सी सुप परूना ने काइम कर देता असी जदों केसगर दे दाइरे विच रहंगे केसगर दे अंदर रहंगे फिर दुनिया दी कोई ताकत असादा वाल नहीं विंगा कर सकेगी कोई पर आई असादे जस्दी की नहीं आसुखेगी उस केड़ा केसगर में चाहते हाँ आपनी जिदगी दों अमर करना चाहते हाँ फिर केसगर दे साजन हारदा बक्षिया हया ओ अमरत पान करिये जेड़ा गुरू गोबिल सिंगी ने केसगर दी साजना देना सानु भक्षिस कीता से मां पुर्शाना समागम आ रहे है याद समागम याद योना दी सदा है फिर भी सालाना देन मुख रखे इस वारी इत्थे यू के दे सिंग मना रहे हैं अमर संचार भी होएगा अमर्चको गुरू के केसगर में ताकी होगो साजाए दीवन वी सखला होगे आग्या भी चाहंगा वाज गुजी का फाल्सा